Definite integration में problems on estimation आती है और वो Inequality जनरेट करती है और उसकी वैल्यू हमें निकालनी होती है। उसी तरह का सवाल यहाँ पे है कि ये zero to one x cos x d x is greater than equals to three by eight लिख रहा है, या चारों ऑप्शन में इसी तरह की बात है। तो ये जो है problems on estimation पे बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पे इस क्वेश्चन को जो कि आया था ये JEE advanced 2020 paper one का क्वेश्चन 12 है, ठीक है। इसको करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि साइन एक्स का और कॉस एक्स का एक्सपेंशन क्या है, ठीक है ना। तो कॉस एक्स का जो एक्सपेंशन होता है वो आता है आपका one minus x square factorial two plus x four by factorial four minus x six by factorial six, तो ये इस तरह से चलता रहता है, ठीक है। और साइन एक्स का जो एक्सपेंशन होता है वो आता है आपका x minus x cube factorial three plus x five by factorial five minus x seven by factorial seven, ठीक है ना। तो इस तरह से ये इनफाइनेटली ये भी चलता है। अब हम एक काम करेंगे यहाँ पे कि जिस वैल्यू को हमें निकालनी, मान लीजिए ए ऑप्शन है, ए ऑप्शन मुझे सॉल्व करना है, यहाँ दे दिया इसने zero to one x cos x दे रखा है, पूरा कॉस एक्स को हम नहीं लिखेंगे। मैं एक काम करता हूँ क्योंकि इस वैल्यू को मुझे चेक करना है, और जैसे ही मैं एक काम करूंगा कि इसमें जो ऑप्शंस हैं ये कॉस एक्स की फुल वैल्यू है, ठीक है, लेकिन हम क्या करेंगे, खाली इसके दो स्टेप तक वैल्यू यूज करेंगे। कॉस एक्स में ये पूरी वैल्यू है और x cos x है, ठीक है, dx है, और जैसे ही आप क्या करते हैं कि इस वैल्यू में से खाली दो वैल्यूज को यूज करते हो तो ये वैल्यू बड़ी हो जाएगी क्योंकि ये इन सारी वैल्यूज को इन्वॉल्व कर रखा है इसने, और ये ग्रेटर देन हो जाएगा, that is the zero to one, zero to one x into that is the simply one minus x square upon factorial two, right, dx। हमने ऐसा क्यों किया कि इसमें से ये कुछ वैल्यू जो है अगर एक्स स्क्वायर माइनस का कॉमन ले भी लो तो डिलीट कर रहा है, ठीक है ना। तो ये पूरी वैल्यू को इन्वॉल्व किए हुए जीरो टू वन के बीच में, और यहाँ पे खाली हम दो ही स्टेप लिख रहे हैं, ठीक है ना। तो ये वैल्यू से बड़ी हो जाएगी और उसके बाद में इस वैल्यू को हम इवेल्युएट कर सकते हैं, that is equals to right zero to one, zero to one, this is x minus x cube by two and into d x. इसको आप सिंपली सॉल्व कर दीजिए, ये दे देगा आपको x square by two minus का एक्स फोर बाई फोर आएगा, एट आएगा, लिमिट लगा दोगे zero to one, one by two minus one by eight, solve कर देंगे, एट एल सी एम आ गया, four minus one three by eight, ठीक है। तो ये जो वैल्यू थी इसके लिए हम लिख सकते हैं कि this value is greater than zero to one x cos x, ये पूरी वैल्यूज को इन्वॉल्व किए हुए था और इसमें से खाली हमने दो स्टेप तक यूज किया, this is greater than equals to three by eight, तो ऑप्शन ए राइट हो जाता है। इसी तरह से हम बी ऑप्शन को चेक करते हैं, ठीक है ना। तो बी ऑप्शन में भी देखिए क्या करना पड़ेगा, साइन एक्स और कॉस एक्स के एक्सपेंशंस तो अब मालूम चल गए, तो इन्हीं को हमें यूज करके और आगे आगे वर्कआउट करते चले जाना है, ठीक है ना। यहाँ ले लेंगे हम सेकेंड ऑप्शन, जीरो टू वन में भी मैं एक काम करता हूँ, जीरो टू वन है, एक्स साइन एक्स है, x sine x d x है, ठीक है। इसको मैं एक काम करता हूँ, खाली दो ही स्टेप ओपन करता हूँ सेम, ठीक है। So this will be greater than equals to zero to one, क्योंकि ये सभी वैल्यूज को इन्वॉल्व किए हुए हैं और यहाँ हम खाली दो ही स्टेप लिख रहे हैं और वो है हमारे x minus x cube by factorial three d x, right. Same concept लगेगा यहाँ पे भी, जीरो टू वन, ये आ गया आपका x square, x square minus का x to the power four by this is six, ठीक है, इंटू डी एक्स, और इसको आप सॉल्व कर दीजिए तो ये वैल्यू देखिए क्या दे देगा, दिस इज ग्रेटर देन, इसको अब हम इंटीग्रेट कर दे रहे हैं minus x five by five thirty और लिमिट लगा लेंगे जीरो टू वन और सिंप्लीफाई कर देंगे, that is the one by three minus one by thirty, ठीक है। So that is the thirty ten minus one nine by thirty, nine by thirty को लिख सकते हैं हम, that is the three by ten. So this is greater than equal to three by ten. देखिए ए ऑप्शन बी ऑप्शन भी सही हो गया, राइट। अब हम थर्ड ऑप्शन पे आते हैं। सी ऑप्शन के लिए एक काम करते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर ऑलरेडी मिला हुआ है। सी ऑप्शन को अगर वर्कआउट करना है, zero to one x square दे रखा है, cos x d x given है। अब मैं इस पे एक, एक वर्कआउट ये करूंगा कि अगर, क्योंकि एक्स स्क्वायर ऑलरेडी मिला हुआ है मुझे, आ, जो कि इंटीग्रेबल वैल्यू है, Inequality जनरेट करनी है, ठीक है ना, estimation में, तो हम पूरा कॉस एक्स वैल्यू को अगर हटा देंगे जो कि जीरो टू वन इंटीग्रेट कर रहा है और इसके साथ मल्टीप्लाई कर रहा है, तो मल्टीप्लाई कर रहा है तो कॉस एक्स की वैल्यू डेफिनेटली जीरो टू वन के बीच में ही होती है, ठीक है ना। तो जीरो टू वन अगर कोई वैल्यू एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई हो रही है और उसको हम हटाते हैं तो क्या हो गया, ओवरऑल जो एक्स स्क्वायर वाली वैल्यू है वो बड़ी हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या इसको हम इस कंडीशन को ऐसा लिख सकते हैं, zero to one this is x square d x, simple, right. और इसको जब आप सॉल्व करेंगे so that is the, this is x cube by three और लिमिट लगा देंगे zero to one, so this value is less than equals to one by three, तो वन बाई थ्री से स्मॉलर हो जाएगी ये। So zero to one x square cos x is basically less than equals to one by three, और इसने कहा था थ्री बाई टेन से बड़ी हो, ठीक है, या सॉरी ये ग्रेटर देन हाफ हो, ग्रेटर देन हाफ हो, और हाफ से बड़ी बता रहा है। और हम किस ऑप्शन पे आ गए, हम इस ऑप्शन पे आ गए कि वो वैल्यू तो वन बाई थ्री से स्मॉलर है, ग्रेटर देन हाफ नहीं है, ठीक है ना। तो इट मीन्स ये ऑप्शन गलत हो गया, ये ऑप्शन गलत आ गया। अब अब हम डी ऑप्शन पे आते हैं।
ये क्लियर है कि सी ऑप्शन गलत जाएगा, राइट। अच्छा, डी ऑप्शन पे आते हैं। देखिए डी ऑप्शन क्या कह रहा है, zero to one this is x square sine x, x square sine x d x है, ठीक है। Inequality जनरेट करने के लिए वापस मैं वही काम करूंगा, क्योंकि ये वैल्यू जीरो टू वन के बीच में है ना, तो इसके दो स्टेप ले लूंगा, ठीक है। इसको मैं ग्रेटर देन लिख लूंगा zero to one x square और साइन एक्स का यहाँ पे एक्सपेंशन ले लेंगे x x cube by factorial three d x, right. इसको आप सॉल्व करके देखिए, zero to one and this is x cube, x cube minus x to the power five by factorial three is six, right. अभी इसको इंटीग्रेट करना बाकी है। This is greater than equals to x four by four minus x six by six जाएगा, थर्टी सिक्स होगा, जीरो टू वन होगा। This is greater than equals to limit place कर देंगे one by four minus one by thirty six. तो ये जो वैल्यू निकल के आ रही है थर्टी सिक्स एल सी एम आएगा nine minus one, this is eight by thirty six, ठीक है। तो ये हो जाएगा फोर से टू, नौ चौक छत्तीस, ठीक है, two by nine. So it is greater than equals to two by nine. यहाँ पे आप देखिए डी ऑप्शन राइट हो रहा है, ठीक है, again the D option is correct. तो ये जो multi correct option type question था, उसमें हम जो प्रॉब्लम्स देखते हैं, problems on estimation, inequality हमें जनरेट करनी होती है और वो डिपेंड करता है कि आप अगर यहाँ पे एक जो अलजेब्रिक कर्व है उसके साथ में ट्रिग्नोमेट्रिक कर्व था, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन उसके साथ था, तो क्या करेंगे कि उसकी एक या दो वैल्यूज़ को हम ले सकते हैं और इस तरह से एक Inequality क्रिएट करके उसके बीच में वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये अच्छा सवाल था, इसमें आपका ए ऑप्शन, बी ऑप्शन और डी ऑप्शन इसमें राइट हो गया।